Hello dear students, welcome back to the channel hashtag study Vista 2021। आज हम करने वाले हैं हाफ Examples, यानी 1 से लेके और 14 तक के Examples करेंगे हम 3.2 एक्सरसाइज से पहले वाले। सो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपने इस वीडियो से पहले चैप्टर 3 की जितनी भी वीडियोस मैंने डाली हैं वो देखी हों, क्योंकि सारा कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है ये सब, और ख़ासकर इससे पहले वाली, ठीक है। और उससे पहले वाले के लिए आपको बाकी वाली देखनी ज़रूरी है। यानी अगर आप थर्ड चैप्टर कर रहे हो ना तो बिल्कुल स्टार्टिंग से करना, अच्छे से बताया हुआ है मैंने सब, और फिर भी कोई डाउट है तो पूछ सकते हो आप कमेंट सेक्शन में, ठीक है। स्टार्ट करते हैं एग्जाम्पल नंबर 1। इसने कहा जी एक एडिटिव ग्रुप है इंटीजर्स का। आपको ये शो करना है कि जो ये मैपिंग है ना, such that f of x equal to minus x, ये Automorphism है। इस मैपिंग को Automorphism दिखाना सिंपल सी बात है। Automorphism क्या होती है, इसके ऊपर ही है डेफिनेशन। Automorphism देखो चार चीज़ें होती हैं इसमें, मैंने आपको पहले भी बताया था। डेफिनेशन आ जाए तो सिंपल सी डेफिनेशन ये है कि वो आइसोमॉर्फिज्म जो जी से खुद पे ही डिफाइंड है, जी से जी पे जो डिफाइंड है वो आइसोमॉर्फिज्म को हम बोलते हैं Automorphism। अब आइसोमॉर्फिज्म यानी तीन properties, homomorphism, one one and onto. तो सिंपल सी बात है, कोई भी मैपिंग Automorphism कब होगी अगर वो होमोमॉर्फिज्म है, वन वन है, ऑन टू है और खुद से खुद पे डिफाइंड है। तो ये तो देखने से ही पता चल रहा है और इसमें दिया भी हुआ है खुद से खुद पे डिफाइंड है, तो ये कंडीशन तो हो गई। तो तीन कौन सी बच गई, होमोमॉर्फिज्म, वन वन और ऑन टू। अगर ये चीज़ें दिखा देते हो तो क्या हो जाएगी, Automorphism हो जाएगी। होमोमॉर्फिज्म के लिए हमें क्या दिखाना होता है कि f of x plus y equal to f of x plus f of y, क्योंकि एडिशन है यहाँ पे ऑपरेशन। मल्टीप्लिकेशन होता तो क्या दिखाते, f of x into y equal to f of x into f of y. तो यहाँ पे ये दिखाना है तो फंक्शन क्या लगाओ इसके ऊपर, एक्स प्लस वाई का फंक्शन क्या हो जाएगा, minus of x plus y, यानी माइनस एक्स माइनस वाई। ये क्या है एफ ऑफ एक्स, ये क्या है f of y. One one में क्या करते हो, फंक्शन सेम लेके चलते हो, एलिमेंट्स को सेम दिखाना है। अगर एफ ऑफ एक्स और एफ ऑफ वाई सेम है तो माइनस एक्स माइनस वाई के इक्वल है, यानी एक्स वाई के इक्वल है। फंक्शन सेम लेके चले, एलिमेंट सेम आ गए तो वन वन हो गया। ऑन टू में हम क्या करते हैं कि हर किसी एलिमेंट के लिए, इस हर किसी माइनस एक्स के लिए क्या यहाँ पे प्री इमेज है, ऑब्वियसली है, यहाँ पे माइनस टू है तो यहाँ पे टू हमेशा एग्जिस्ट करेगा तो सही, जिसकी फंक्शन लगाओ टू के ऊपर तो ये आ जाए। माइनस फोर के लिए फोर एग्जिस्ट करेगा, माइनस टेन के लिए टेन एग्जिस्ट करेगा, यानी हर किसी माइनस एक्स के लिए एक एक्स ज़रूर एग्जिस्ट करेगा such that function of x is equal to minus x, तो ऑन टू भी है, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है ये तो, तो Automorphism भी हो गया। सिंपल सी बात है, f of x is equal to x inverse, इस फंक्शन को भी आपने क्या दिखाना है, Automorphism दिखाना है। अब एक बात बताओ, खुद से खुद पे डिफाइंड है तो तीन चीज़ें और, homomorphism, one one and onto.
Homomorphism f of x y ये है, इसको आप क्या लिख सकते हो, वाई इनवर्स एक्स इनवर्स। अब इसने बोला जी एबिलियन ग्रुप है और वाई इनवर्स और एक्स इनवर्स दोनों ही जी के एलिमेंट्स हैं, तो y inverse into x inverse क्या हो जाएगा, x inverse into y inverse. Abelian है ना, तो आगे पीछे मल्टीप्लाई कर सकते हो, x y equal to y x, यानी y inverse x inverse equal to x inverse y inverse. ये क्या है एफ ऑफ एक्स, ये क्या है एफ ऑफ वाई, होमोमॉर्फिज्म हो गया। वन वन में फंक्शन सेम लेके चलने हैं, एलिमेंट सेम दिखाने हैं। अगर फंक्शन सेम है, फंक्शन की वैल्यू रख दो एक्स इनवर्स वाई इनवर्स, दोनों साइड इनवर्स ले लिया आपने, एक्स वाई के इक्वल आ गया, एफ हो गया one one. Third f is onto, onto में का मतलब क्या है, अब वही बात यहाँ पे आ गई। अब हर किसी एक्स इनवर्स के लिए एक एक्स हमेशा एग्जिस्ट करेगा ना यहाँ पे, such that f of x x inverse के इक्वल हो जाएगा। ठीक है, इन्होंने क्या लिया हुआ है, एक्स लिया हुआ है, तो अगर आप यहाँ से एक्स उठा रहे हो तो उसके लिए यहाँ पे क्या एग्जिस्ट करेगा, एक्स इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, such that f of x inverse is equal to x inverse का inverse which is equal to x. मर्जी है आपकी, एक्स भी ले सकते हो, एक्स इनवर्स भी ले सकते हो। So for any x belongs to G, there exist x inverse belongs to G such that f of x inverse equal to x. तो ऑन टू भी है। मैं फटाफट क्यों करा रही हूँ, क्योंकि हम बहुत प्रैक्टिस हो चुकी है हमारी इन चीज़ों की, तो बिल्कुल सिंपल चीज़ें हैं, होमोमॉर्फिज्म वन वन और ऑन टू। फिर भी कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो, no no problem. Third example वही है, यहाँ पे आई ऑफ एक्स आपने एक्स, एक्स दे दिया, इसको भी ऑटोमॉर्फिज्म दिखाना है। अब खुद से खुद पर तो ये डिफाइंड है, होमोमॉर्फिज्म दिखा दो, वन वन दिखा दो, ऑन टू दिखा दो, ऑटोमॉर्फिज्म हो गया, सिंपल है ये तो। फोर्थ एग्जाम्पल देखो, जी क्या है, एक ग्रुप है पॉजिटिव रियल नंबर्स का और मल्टीप्लिकेशन यहाँ पे ऑपरेशन है, ठीक है, बस ज़रा सा इसने चेंज कर दिया, मल्टीप्लिकेशन दे दिया बस। फंक्शन है f of x equal to x square, automorphism आपको दिखाना है। अब देखो, ठीक है, इसने थोड़ा सा आगे पीछे कर दिया। सबसे पहले होमोमॉर्फिज्म प्रूव करोगे आप तो वो ये है f of x y equal to ये एक्स वाई का स्क्वायर, इसको आप एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर लिख सकते हो, ये क्या है एफ ऑफ एक्स, ये क्या है एफ वाई, तो होमोमॉर्फिज्म हो गया। वन वन में क्या करते हो, फंक्शंस को सेम लेके चलते हो, एलिमेंट्स को इक्वल प्रूव करते हो, तो x square equal to y square और x equal to plus minus y आ गया। लेकिन इसने पॉजिटिव रियल नंबर्स का सेट दिया है तो नेगेटिव तो साइन कहीं आ ही नहीं सकता, तो एक्स इक्वल टू वाई आ गया, यानी एफ क्या हो गया, वन वन हो गया। ऑन टू के लिए यानी हर किसी एक्स बिलोंग्स टू जी के लिए क्या एग्जिस्ट करेगा, रूट एक्स, है ना, क्योंकि रूट एक्स का स्क्वायर करोगे तभी तो एक्स आएगा। तो हर किसी एक्स बिलोंग्स टू जी के लिए root x belongs to G ज़रूर एग्जिस्ट करेगा, सच that कि f of root x x square के यानी रूट एक्स स्क्वायर के यानी एक्स के इक्वल हो जाएगा। सिंपल चीज़ें हैं, तो ऑटोमॉर्फिज्म हो जाएगा। ऐसे ही है एबिलियन ग्रुप है, अच्छा ये ध्यान से देखो, एबेलियन ग्रुप है, ऑर्डर है एन, यानी इसमें एन एलिमेंट्स हैं, और एम एक ऐसा इंटीजर है कि उसकी एम की और एन की जीसीडी वन है। तो आपको ये शो करना है कि एक ऐसा फंक्शन जो जी से जी पे डिफाइंड है, कैसे f of x equal to x की पावर एम, वो Automorphism होगा। देखो हम क्या करते हैं, पहले Homomorphism दिखाते हैं, वो इसने लास्ट में दिखाया हुआ है, लेकिन हम तो पहले वही करेंगे ना। एफ ऑफ एक्स वाई क्या होगा, एक्स वाई की पावर एम, यानी इसकी मल्टीप्लाई एम टाइम्स, यानी एक्स की मल्टीप्लाई भी एम टाइम्स और वाई की मल्टीप्लाई भी एम टाइम्स, यानी एक्स की पावर एम वाई की पावर एम। ये क्या है एफ ऑफ एक्स, ये क्या है एफ ऑफ वाई, तो ये Homomorphism हो गया। नेक्स्ट क्या होता है, वन वन होता है। वन वन में हम क्या करते हैं, फंक्शंस को सेम लेके चलते हैं और फिर ये प्रूव करते हैं कि वो एलिमेंट्स इक्वल हैं। तो अगर f of x f of y के इक्वल है तो एक्स की पावर एम वाई की पावर एम के इक्वल हो जाएगी। अब एक बात बताओ कि एम और एन की जीसीडी, इसको यहीं छोड़ देना, एम और एन की जीसीडी अगर वन है तो ये तो इसकी डेफिनेशन कहती है कि जिन एलिमेंट्स की जीसीडी वन है उनके लिए दो नम-, दो इंटीजर्स ऐसे एग्जिस्ट करते हैं यू और we, such that you की मल्टीप्लाई इसके साथ कर दो, वी की मल्टीप्लाई इसके साथ कर दो और उन दोनों चीज़ों को ऐड कर दो, वो इसके इक्वल आ जाएगा, यानी M U plus N V one के इक्वल आ जाएगा। अब अगर ये वन है तो एक्स की ये पावर करोगे तो एक्स की पावर वन यानी एक्स आ जाएगा, यानी एक्स की power M U plus N V x के इक्वल हो जाएगा। आप ये एडिशन में है तो आप इसको अलग अलग कर सकते हो, यानी एक्स की power m u into x की power n v. So x की power m u into x की पावर एन वी एक्स के इक्वल हो गया, एक्स की पावर एम यू और ये क्या हो गया, एक्स की पावर एन की power v equal to x. अब एक्स की पावर एन तो क्या होता है, आइडेंटिटी होता है, और ये क्या हो गया आइडेंटिटी, ये फिर यहाँ से चला ही गया। सो एक्स की पावर एम यू एक्स के इक्वल आ गया। अब देखो आपने ये क्यों यूज़ किया है, ताकि हम वैल्यू निकाल सकें। देखो ये इसको ये यहाँ तक निकाल के और छोड़ देना, फिर हम फर्स्ट पे ही चलते हैं दोबारा से। इसकी दोनों साइड you ये फर्स्ट ये वाली ये वाली ही है, इसकी दोनों साइड है ना आपने यू की पावर you power कर दी, यानी एक्स की पावर एम यू हो गया यहाँ पे और यहाँ भी एम यू हो गया, यानी एक्स की power m u equal to y की पावर एम यू हो गया। लेकिन एक्स की पावर एम यू किसके इक्वल है, यहाँ से एक्स के इक्वल है। सिमिलरली वाई की पावर एम यू किसके इक्वल हो जाएगा, वाई के। सो इसकी जगह आपने एक्स रख दिया, इसकी जगह आपने वाई रख दिया, फंक्शन को सेम लेके चले थे, एलिमेंट सेम आ गए, तो ये वन वन हो गया। ऑन टू में क्या करोगे आप, ऑन टू में एक्स एलिमेंट लेके चलोगे जी का। देखो अगर आपने इसका एलिमेंट लिया जी, तो यहाँ पे कौन सा एलिमेंट एग्जिस्ट करेगा जिसकी इमेज एक्स आ जाएगी। क्या आपको नहीं लगता आप ये कह सकते हो कि यहाँ पे x raise to the power u exist करेगी? क्यों? क्योंकि x raise to the power u अगर आप यहाँ लेते हो तो यहाँ क्या बन जाएगा, x raise to the power u की पावर एम, यानी एक्स की पावर यू एम. लेकिन एक्स की पावर यू एम तो हमने निकाली थी एक्स के इक्वल है, यानी एफ ऑफ एक्स की पावर you की इमेज क्या आ गई, एक्स आ गई। यानी हर किसी एक्स बिलोंग्स टू जी के लिए x raise to the power u belongs to G exist करती है सच, सच that उसकी इमेज एक्स के इक्वल हो जाएगी, तो वन ऑन टू भी हो जाएगा। सो तीनों चीज़ें हैं और खुद से खुद पे डिफाइंड है, तो क्या हो जाएगी, Automorphism हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट सिक्स एग्जाम्पल पे चलते हैं। ये सब थ्योरम्स हमने कंप्लीट कर ली थी ना पीछे वाले Lecture में।
देखो जी, इसने ये कहा कि अगर Automorphism ऑफ जी वाले ग्रुप का ऑर्डर एक से बड़ा है तो उस ग्रुप का ऑर्डर दो से बड़ा होगा, ठीक है। यानी जी की ही ऑटोमॉर्फिज्म्स का सेट है ना ये, तो उसका अगर ऑर्डर वन से बड़ा है तो जी जो ग्रुप है उसका ऑर्डर दो से बड़ा होगा। अब देखो Automorphism ऑफ जी का जो ऑर्डर है ना वो एक से बड़ा है, हमें ये शो करना है कि ग्रुप का ऑर्डर दो से बड़ा हुआ। अब एक बात बताओ, किसी भी ग्रुप का ऑर्डर नेगेटिव तो कभी हो नहीं सकता। ऑर्डर क्या होता है, उसमें जितने एलिमेंट्स हैं। अब नेगेटिव ग्रुप, नेगेटिव ऑर्डर होने का मतलब क्या है, जैसे माइनस टू मैं कहती हूँ, और जो जी है ना उसका ऑर्डर माइनस टू है, तो यानी कि जी में माइनस टू एलिमेंट्स हैं। ये तो यूजलेस बात है ना, यानी ऑर्डर कभी नेगेटिव तो हो नहीं सकता और ज़ीरो भी नहीं हो सकता, यानी वन से स्टार्ट होता है ऑर्डर। यानी हमें ये प्रूव करना है कि ऑर्डर ऑफ जी दो से बड़ा है, यानी हम ये प्रूव कर देंगे कि इसका ऑर्डर वन भी नहीं हो सकता, टू भी नहीं हो सकता, तो ये इम्प्लाई करेगा कि इसका ऑर्डर दो से बड़ा है, है ना। पहले हम ऑर्डर वन लेके चलेंगे तो कॉन्ट्राडिक्शन दिखा देंगे, टू लेके चलेंगे तो कॉन्ट्राडिक्शन दिखा देंगे, यानी इसका ऑर्डर दो से बड़ा है। तो देखो अगर जी का ऑर्डर वन हो जाता है, ये तो बिल्कुल सिंपल सी बात है, यानी उसमें सिर्फ एक ही एलिमेंट है, वो एलिमेंट कौन होगा, आइडेंटिटी होगा, और उस पर एक ऑर्डर वाले ग्रुप पे एक ही Automorphism डिफाइन होती है हमेशा ही, और उसको आप आइडेंटिटी मैप बोलते हो, आई, ठीक है। यानी अगर इसका ऑर्डर वन है तो उसमें सिर्फ Automorphism भी एक ही होगी, यानी Automorphism ऑफ जी वाले ग्रुप का ऑर्डर भी एक ही होगा। अगर जी का ऑर्डर वन है तो Automorphism ऑफ जी का ऑर्डर भी वन होगा। लेकिन ये तो कॉन्ट्राडिक्शन है, क्योंकि इसने कहा इसका ऑर्डर एक से बड़ा है, यानी एक नहीं है, तो इसका मतलब इसका, सॉरी, इसका जो ऑर्डर है ना जी का, वो वन तो हो नहीं सकता। अब चलते हैं नेक्स्ट पॉसिबिलिटी पे, इसका ऑर्डर अगर टू हो जाए, टू हो जाए यानी एक तो आइडेंटिटी होगा ही होगा, एक दूसरा एलिमेंट होगा, ए मान लिया। अब ई का इन्वर्स तो ये खुद है, यानी ए का इन्वर्स कौन है, ये खुद ही होगा, यानी A inverse equal to A, और यानी कि A square equal to identity, ये दोनों सेम ही चीज़ें हैं ना, यानी ए का इन्वर्स ये खुद होगा, ए का इन्वर्स ये खुद होगा। This implies, क्यों दोनों साइड ए से मल्टीप्लाई कर दो, तो यहाँ ए स्क्वायर हो गया, यहाँ आइडेंटिटी हो गया, यानी A square equal to identity. ये चीज़ इसने इसे लिखी लिखी क्योंकि ई खुद का इन्वर्स है, तो ए का इन्वर्स भी इसको खुद ही होना पड़ेगा ना, कोई और एलिमेंट तो है ही नहीं। इसका इन्वर्स एग्जिस्ट तो करता है क्योंकि जी ग्रुप है, तो इसका मतलब कौन होगा, इसका इन्वर्स ये खुद होगा, और ये होगा तो ए स्क्वायर ई के इक्वल हो जाएगा। अब देखो जैसा कि इसका ऑर्डर एक से बड़ा है तो कोई ना कोई टी Automorphism इसमें होगी जो आइडेंटिटी नहीं होगी, यानी एक ऑर्डर है तो इसका मतलब उसमें सिर्फ आइडेंटिटी है, इसका ऑर्डर एक से बड़ा है यानी टी एक और मैपिंग ऐसी ज़रूर है जो आइडेंटिटी नहीं है। अब, अब आइडेंटिटी मैपिंग क्या करती है, अगर आइडेंटिटी मैपिंग हम एक्स पे लगाते हैं वो एक्स के इक्वल हो जाती है ना। अब टी आइडेंटिटी के इक्वल है नहीं, इसका मतलब अगर टी ऑफ एक्स निकालो वो एक्स के इक्वल नहीं आएगी, है ना। लेकिन आइडेंटिटी के ऊपर कोई भी मैपिंग लगाओ आइडेंटिटी आता है हमेशा।
इसका मतलब अब अगर आइडेंटिटी पे टी लगा रहे हो और वो आइडेंटिटी के इक्वल लेके जा रहा है और आइडेंटिटी के अलावा सिर्फ इसमें ए ही एलिमेंट है, तो इसका मतलब क्या हुआ, टी ऑफ ए भी तो ए होना चाहिए, है ना। लेकिन ये तो कॉन्ट्राडिक्शन है, क्योंकि इसने कहा कि टी ऑफ एक्स एक्स के इक्वल नहीं है। इसका मतलब जो ऑर्डर है ना ग्रुप जी का वो टू हो नहीं सकता, ना वन हो सकता, ना टू हो सकता, इसका मतलब ये टू से बड़ा है। इस चीज़ में आपको कन्फ्यूजन तो नहीं है ना कि टी ऑफ ए के इक्वल क्यों आया, क्योंकि देखो टी क्या है, एक Automorphism है, यानी होमोमॉर्फिज्म भी है, वन वन भी है, ऑन टू भी है और खुद से खुद पर डिफाइंड है। अब हम बात करते हैं वन वन की। वन वन मतलब एक की इमेज एक, ठीक है। अब एक बात बताओ, आपने जो टी है ना वो जी से जी पे ही डिफाइन किया है, यानी जी में दो एलिमेंट है, यानी यहाँ भी दो एलिमेंट है, इस वाले में भी और इस वाले में भी दो एलिमेंट है। अब इधर वाले एक की इमेज यानी आइडेंटिटी की इमेज उसके आइडेंटिटी के इक्वल आ रही है, इसने यहाँ कहा, इधर भी ए बच गया, इधर भी ए बच गया, और आप बोल रहे हो कि हर किसी की सिर्फ एक ही इमेज है और वो यूनिक है, तो एक इमेज तो एक ही होगी ना, और तो कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। एक इमेज आइडेंटिटी नहीं हो सकती क्योंकि आइडेंटिटी तो आइडेंटिटी की इमेज है, और कोई एलिमेंट ही नहीं है कि एक इमेज वो हो जाए, तो इसका मतलब इसकी जो इमेज है वो ए ही होगी। लेकिन ये तो कॉन्ट्राडिक्शन आ गई, इसका मतलब इसका ऑर्डर टू नहीं हो सकता, यानी वन नहीं हो सकता, टू नहीं हो सकता, तो इसका ऑर्डर दो से बड़ा है। सेवेंथ एग्जाम्पल देखो, सेवेंथ एग्जाम्पल में इसने कहा एक एग्जाम्पल से बताओ कि जो इनर Automorphism है ना corresponding to two distinct elements may be same, यानी दो अलग-अलग एलिमेंट्स के ऊपर आप इनर Automorphism लगा रहे हो तो वो सेम हो सकती है। यानी आपने एक ग्रुप मान लिया one minus one iota और माइनस आयोटा, आप ये प्रूव कर दो कि टी वन डिफरेंट एलिमेंट्स के कोरस्पॉन्डिंग का मतलब क्या है, जैसे ये रहा, यानी वन के कोरस्पॉन्डिंग निकाल रहे हो या माइनस वन के कोरस्पॉन्डिंग निकाल रहे हो, यानी टी वन एक्स निकालो और टी माइनस वन एक्स निकाल लो, अगर इनकी वैल्यू सेम आ रही है हर किसी एक्स के लिए, इसका मतलब जो इसने कहा वो प्रूव हो जाएगा। अब देखो टी वन एक्स निकालो आप। अब पहली बात तो हमने इनर Automorphism पिछले वाले Lecture में इसकी डेफिनेशन की थी। इनर Automorphism क्या होती है, ऐसी Automorphism such that T A X निकालो तो ए इनवर्स एक्स ए आए। अब उस क्वेश्चन में हम क्या निकालना चाहते हैं, टी वन एक्स, तो क्या आएगा वन इनवर्स एक्स और वन, वन तो वन ही होता है, तो सिर्फ एक्स बच गया, तो टी वन एक्स क्या आ गया, एक्स इक्वल आ गया, यानी एक्स के ऊपर हम कभी भी लगाओ वो एक्स ही उसका आंसर आएगा। और टी माइनस वन एक्स निकालोगे तो माइनस वन का इनवर्स एक्स माइनस वन इस टाइप से खुल जाएगा। अब minus one into x into minus one, क्योंकि माइनस वन का इनवर्स भी माइनस वन ही होता है। अब मा-, क्योंकि माइनस वन और माइनस वन को मल्टीप्लाई करोगे तभी तो वन आएगा ना आइडेंटिटी, इसका मतलब माइनस वन का इनवर्स भी माइनस वन है, वन का वन होता है।
अब iota minus one into x into minus one, इनकी प्रोडक्ट वन तो सिर्फ एक्स आ गया। इसकी इमेज भी वन है, इसकी इमेज भी वन है, यानी ये दोनों इक्वल आ गए ना, यानी टी वन और टी माइनस वन इक्वल हैं, यानी S inner automorphisms corresponding to two distinct elements, एक वन लिया एक माइनस वन लिया, वो सेम हो सकती है जैसा कि हमने अभी देखा, क्योंकि टी वन एक्स भी एक्स आ रहा था, टी माइनस वन एक्स भी एक्स आ रहा था। एट्थ क्वेश्चन, ये बताओ कि आइडेंटिटी मैपिंग है ना जो, this is the only inner automorphism for an abelian group, यानी जी अगर कोई एबिलियन ग्रुप है तो उसकी इनर ऑटोमॉर्फिज्म सिर्फ एक ही हो सकती है, और वो कौन सी है, आइडेंटिटी मैपिंग, और कोई इसकी इनर ऑटोमॉर्फिज्म एग्जिस्ट नहीं करेगी। अब देखो, आप पहले ये देखो कि हम डिफाइन करते हैं टी एक्स आपने ए इनवर्स एक्स ए मान लिया। अब एक बात बताओ, जैसा एक्स किसका एलिमेंट होता है और ए किसका एलिमेंट होता है, दोनों ही तो जी के एलिमेंट होते हैं, यानी तीनों के तीनों किसके एलिमेंट होते हैं, जी के होते हैं। अब जी कैसा है, एबिलियन है, यानी एक्स ए को मैं क्या लिख सकती हूँ, ए एक्स लिख सकती हूँ। अब जी एक ग्रुप है तो इसका मतलब हम एसोसिएटिविटी लगा सकते हैं, यानी ए इनवर्स ए पे मैंने वो लगा दिया ब्रैकेट और एक्स अलग रख लिया। अब ए इनवर्स ए तो आइडेंटिटी होता है, यानी आइडेंटिटी इंटू एक्स, और आइडेंटिटी की मल्टीप्लाई एक्स के इक्वल आ गई, यानी टी ए जब एक्स के ऊपर लगा रहे तो वो एक्स के ही इक्वल आ रहा है, इसका मतलब टी ए कौन सी मैपिंग है, आइडेंटिटी मैपिंग। हमने तो कुछ नहीं किया ना, अपने आप ही इसकी इमेज एक्स आ गई, तो इसका मतलब टी ए कौन सी मैपिंग है, आइडेंटिटी मैपिंग। हमने कोई भी आर्बिट्रेरी मैपिंग मानी थी, वही आइडेंटिटी मैपिंग आ गई, इसका मतलब सिर्फ एक ही आइडेंटिटी मैपिंग एग्जिस्ट करती है अगर जी ग्रुप एबिलियन ग्रुप है तो। नाइन्थ एग्जाम्पल, अगर जी ग्रुप है और एफ एक ऑटोमॉर्फिज्म है और ए अगर जी का एलिमेंट है किस टाइप से कि उसका ऑर्डर फाइनाइट है, इसने चार चीज़ें बोल दी, जी ग्रुप है, एफ ऑटोमॉर्फिज्म है, ठीक है, ए जी का एलिमेंट है और ए का ऑर्डर फाइनाइट है, तो ये शो करो कि ए का ऑर्डर और एफ ऑफ ए का ऑर्डर दोनों का ऑर्डर सेम होगा। इसका ऑर्डर आपने एम मान लिया, इसमें फाइनाइट ऑर्डर दिया ना ए का, आपने इसका ऑर्डर मान लिया एम। अब डेफिनेशन ऑर्डर का मतलब क्या होता है, ए की पावर एम करो वो आइडेंटिटी के इक्वल आए। अब आपको इसका ऑर्डर निकालना है तो एफ ऑफ ए की पावर एम लेके देखो पहले एक बार क्या आता है, तो एफ ऑफ ए की पावर एम यानी एफ एम टाइम्स। अब एफ क्या है, एक Automorphism है, यानी एक होमोमॉर्फिज्म भी तो है। अब होमोमॉर्फिज्म की ये प्रॉपर्टी होती है कि एलिमेंट्स पे अलग अलग लगाओ या इसको एक बार लगाओ उन सब एलिमेंट्स के मल्टीप्लिकेशन पे, वो चीज़ सेम होती है, ये रिजल्ट है। यानी F of A M times कर रहे हो, so F of A A A A M times ऐसे कर सकते हो। अब ये क्या होगा, ए की पावर एम, ए की पावर एम क्या था, आइडेंटिटी, तो एफ ऑफ आइडेंटिटी, और वो तो हमेशा आइडेंटिटी होती है। अब ध्यान से देखो, इसकी पावर एम आइडेंटिटी आ रही है, ये मैंने आपको बताया था कि किसी भी एलिमेंट की कोई पावर आइडेंटिटी आ रही है, इसका मतलब उस एलिमेंट का जो ऑर्डर है वो उस पावर से लेस देन इक्वल टू है।
तो इसको मैंने कोई नाम वैल्यू देनी पड़ेगी, मैंने मान लिया ये एम नॉट है, यानी order of F A M naught है। अब देखो, यानी देखो order of F M naught मान लिया, यानी M naught is less than equal to M, ये तो प्रूव हो गया। अगर हम ये भी प्रूव कर दें कि M is less than equal to M, sorry M naught, तो क्या हो जाएगा, वो उसके इक्वल है, वो उसके लेस देन इक्वल टू है, वो उसके लेस देन इक्वल टू है, तो दोनों इक्वल हो गए। और वही आपको दिखाना है कि दोनों इक्वल हैं, यानी एम और एम और एम नॉट इक्वल है। तो M naught is less than equal to M, ये तो हो गया प्रूफ। अब देखो इसका ऑर्डर एम नॉट है, यानी इसको एम नॉट टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहे हो तो वो आइडेंटिटी के इक्वल आ रहा है। डायरेक्टली ऐसे मत लिखना, एग्जामिनर भी कंफ्यूज हो जाएगा एकदम क्या कर दिया। इसका ऑर्डर एम नॉट है, यानी इसकी पावर एम नॉट कर रहे हो तो आइडेंटिटी आ रही है। अब इसकी पावर एम नॉट का मतलब क्या है, इसको M naught times multiply equal to identity. अब ये वही चीज़ है कि ये होमोमॉर्फिज्म Automorphism है, यानी होमोमॉर्फिज्म है, तो इसको आप इस टाइप से लिख सकते हो, यानी ए की power M naught equal to identity. लेकिन आइडेंटिटी एफ ऑफ ई भी तो आइडेंटिटी होता है, लेकिन एफ एक Automorphism है, यानी वन वन भी तो है। अब इसकी इमेज भी आइडेंटिटी है, इसकी इमेज भी आइडेंटिटी है, यानी ये एलिमेंट्स ये सेम होंगे तभी उनकी इमेज सेम आ रही है, यानी ए की power M naught is equal to identity. लेकिन ये तो कॉन्ट्राडिक्शन है, कैसे? क्योंकि ऑर्डर ऑफ ए एम है और ये कह रहा है कि एम नॉट, एम नॉट जो एम से छोटा है, ए की वो पावर करने पे आइडेंटिटी आ रही है। लेकिन ऑर्डर की डेफिनेशन क्या कहती है कि सबसे छोटा एम ही है जिसकी पावर एक, एक ही वो पावर करो तो आइडेंटिटी आई। एम से कोई भी छोटी पावर ऐसी एग्जिस्ट नहीं करती कि एक ही वो पावर करो और आइडेंटिटी के इक्वल आ जाए। ये कह रहा है कि ए की power M naught, M naught जहाँ एम से छोटा है वो इसको आइडेंटिटी बना रहा है। ये तो कॉन्ट्राडिक्शन आ गई। और कॉन्ट्राडिक्शन कब आई? जब हमने ये माना, पता है इस चीज़ से ना थोड़ा सा कंफ्यूजिंग हो गया ये, आप इसको इस टाइप से कर सकते हो कि ए की पावर एम नॉट आइडेंटिटी है ना, यानी ए का ऑर्डर इस पावर से लेस देन इक्वल टू है, और ए का ऑर्डर क्या है, एम है, यानी M is less than equal to M naught. और यहाँ ऊपर से क्या आया था कि M naught is less than equal to M, तो इससे और इससे क्या आ गया, M equal to M naught, यानी इनका ऑर्डर आ गया सेम। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। इसका ऑर्डर एम है तो इसकी पावर एम आइडेंटिटी आ जाएगी, एफ ऑफ ए की पावर एम निकाली वो आइडेंटिटी के इक्वल आ गई, यानी इसका ऑर्डर एम से लेस देन इक्वल टू है। इसका आपने ऑर्डर मान लिया एम नॉट, यानी M naught is less than equal to M. अब इसका ऑर्डर एम नॉट है, यानी इसको एम नॉट टाइम्स मल्टीप्लाई कर रहे हो एंड सो ऑन करके लास्ट में आ गया कि ए की पावर एम नॉट आइडेंटिटी है, यानी ए का order less than equal to M naught है, और ये क्या है, ऑर्डर ऑफ ए क्या है, एम है, यानी M is less than equal to M naught. M naught M से लेस देन इक्वल है, एम एम नॉट से लेस देन इक्वल है, यानी ये दोनों ही इक्वल है, M naught equal to M. M क्या है, ए का ऑर्डर, एम नॉट क्या है, एफ ऑफ ए का ऑर्डर, यानी दोनों सेम है।
टेंथ क्वेश्चन देखो, अब इसने कहा कि अगर एफ एक इनर ऑटोमॉर्फिज्म है जी की, तो ये शो करो कि order of F A equal to order of A होगा। अब देखो ऊपर वाले क्वेश्चन में इसमें क्या डिफरेंस है, उसमें इसने कहा था कि अगर एक ऑर्डर फाइनाइट है, अब आप इसके दो केस बना लो कि एक ऑर्डर फाइनाइट भी हो सकता है और इनफाइनाइट भी हो सकता है, है ना। आपको इन दोनों के ऑर्डर को सेम दिखाना है। फाइनाइट भी हो सकता है एक ऑर्डर, इनफाइनाइट भी हो सकता है। अगर फाइनाइट ऑर्डर है तो example number nine as it is करना है आपको। अब बात करते हैं अगर ए ऑर्डर इनफाइनाइट है तो हम कॉन्ट्राडिक्शन से दिखाएंगे कि ए का ऑर्डर तो इनफाइनाइट है, लेकिन मान लो एफ ऑफ ए का ऑर्डर ना फाइनाइट है, कोई एन वैल्यू है। अब अगर इस ऑर्डर का मतलब क्या होता है, एफ ऑफ ए की पावर एन करो और किसके इक्वल आ जाए, आइडेंटिटी के, है ना। लेकिन ये तो जो एफ क्या है, एफ ए क्या है, ऑटोमॉर्फिज्म है। ऑटोमॉर्फिज्म है यानी होमोमॉर्फिज्म है। अब होमोमॉर्फिज्म की प्रॉपर्टी होती है कि एफ ऑफ ए की पावर एन करो या फिर ए की पावर एन के ऊपर एफ लगाओ, दोनों सेम चीज़ें हैं। तो इसकी जगह मैंने ये रख दिया और ई की जगह मैंने एफ ऑफ ई रख दिया, ये दोनों इक्वल आ गए। अब लेकिन एफ क्या है, एक ऑटोमॉर्फिज्म है। ऑटोमॉर्फिज्म होने से पहले ये क्या है, वन वन है, है ना। ऑटोमॉर्फिज्म क्या है, होमोमॉर्फिज्म भी है, वन वन भी है, ऑन टू भी है और खुद से खुद पर डिफाइंड है। तो वन वन है मतलब फंक्शन अगर सेम है तो एलिमेंट्स भी सेम होंगे। A raise to the power m is equal to identity, यानी ए की कोई फाइनाइट पावर कर रहे हो और वो उसको आइडेंटिटी बना रहा है, ये तो कॉन्ट्राडिक्शन है, क्योंकि इस हिसाब से तो ए की जो ऑर्डर है वो फाइनाइट होना चाहिए, लेकिन हमने तो माना है कि जो ए का ऑर्डर है वो क्या है, इनफाइनाइट है, है ना। तो कॉन्ट्राडिक्शन कब आई, जब हमने ये माना कि एफ ऑफ ए का ऑर्डर फाइनाइट है, यानी एफ ऑफ ए का ऑर्डर भी इनफाइनाइट है, ए का ऑर्डर भी इनफाइनाइट, इसका ऑर्डर भी इनफाइनाइट, तो दोनों सेम है। फाइनाइट के लिए आपने नाइन्थ एग्जाम्पल करना है। अब आपने देखा हो इसने एक चीज़ और पूछी है, ये प्रूव करो बी इनवर्स ए बी का ऑर्डर ए के ऑर्डर के इक्वल होता है। देखो ये तो बिल्कुल सिंपल है, एफ बी ए निकाल लो, एफ बी ए, ये तो इनर ऑटोमॉर्फिज्म की डेफिनेशन लगा दो। यहाँ टी होता था ना टी, अब यहाँ टी बी ए निकालते थे तो क्या निकालते थे, B inverse A B, T की जगह यहाँ पे एफ है तो कोई दिक्कत नहीं है। So T B A equal to B inverse A B. अब दोनों साइड ऑर्डर ले लो, इसका ऑर्डर is equal to इसका ऑर्डर। अब ये क्या है, एफ बी ए, और ये क्या है, ऑर्डर ऑफ ए। ये हमने अभी देखा कि एफ ऑफ ए का ऑर्डर ए के ऑर्डर के सेम होता है, यानी इस, ये इसका एलिमेंट का और उसके ऊपर फंक्शन लगाने पे ऑर्डर सेम आता है। सो ए का ऑर्डर और उसके ऊपर हमने एफ बी फंक्शन लगाया तो इनका ऑर्डर तो सेम होगा, ये एज it is चल रहा है, यानी ए का ऑर्डर इसके इक्वल आ गया। तीन स्टेप में आपका काम खत्म। Eleventh question, eleventh example, A कोई फिक्स्ड एलिमेंट है, ठीक है, तो एक मैपिंग है ये, ठीक है, इस टाइप से, this is an automorphism of G, यानी आपको ये प्रूव करना है, ये सारी, ये सारा यहाँ से लेके और यहाँ तक जो इसने बताया यहाँ तक, ये क्या बता रहा है कि टी ए क्या है, कि इनर ऑटोमॉर्फिज्म है। आपको ये दिखाना है कि ये ऑटोमॉर्फिज्म है, यानी सिंपल सी बात है, आपको ये बताना है कि इनर ऑटोमॉर्फिज्म ना ऑटोमॉर्फिज्म होती है।
अब इनर ऑटोमॉर्फिज्म को ऑटोमॉर्फिज्म दिखाने के लिए आपको चार चीज़ें हैं भाई, क्या है? पहली बात तो homomorphism one one on to और खुद से खुद पे डिफाइंड। खुद से खुद पे तो डिफाइंड उन्होंने अपने आप ही दे दिया, और वैसे भी इनर ऑटोमॉर्फिज्म खुद से खुद पे ही डिफाइंड होती है, इसकी डेफिनेशन थी। अब हमें क्या दिखाना है main homomorphism one one and onto. Homomorphism देखो उन्होंने बाद में दिखाया हुआ है, हम पहले यही करेंगे। टी ए एक्स वाई को आपको क्या दिखाना है, T A X into T A Y दिखाना है। अब टी ए एक्स वाई को खोल लो, क्या आ जाएगा, A inverse X Y into A, यानी A inverse X Y into A. इसको कैसे लिख सकते हो, ए इनवर्स एक्स और वाई ए, ये आगे ये पीछे, बीच में ना हमने एक एक्स्ट्रा चीज़ लगा दी ए इंटू ए इनवर्स, क्यों? क्योंकि ये आइडेंटिटी ही तो है, यानी हम इसको इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे हम किसी भी नंबर को वन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं ना, ऐसे ही Groups and Rings में हम क्या कर सकते हैं, आइडेंटिटी से कहीं भी मल्टीप्लाई कर दो और फिर आइडेंटिटी की जगह आप ए इंटू ए इनवर्स लिख दो। अब इसने तीन को कंबाइन कर लिया, ए इनवर्स एक्स ए और ए इनवर्स वाई ए, ये क्या है टी ए एक्स, ये क्या है टी ए वाई, प्रूव हो गया है ना, यानी होमोमॉर्फिज्म हो गया। वन वन देखो, वन वन में फंक्शन सेम लेके चलने हैं और क्या प्रूव करना है, वो एलिमेंट भी सेम है। अगर ये दोनों फंक्शन सेम है, इनको ओपन कर लो, ए इनवर्स एक्स ए और ए इनवर्स वाई ए। अब प्री मल्टीप्लाई कर रखा है ना इससे, तो इससे काट दो, कौन सा था वो, लेफ्ट कैंसिलेशन लॉ से ए इनवर्स से इनवर्स कट जाएगा और राइट कैंसिलेशन लॉ से ए से ए कट जाएगा। जो मैं आपको रीज़न बताती हूँ ना, साथ साथ आपको एग्जाम में लिखने है वो, क्योंकि इसमें कई बार नहीं लिखा होता रीज़न, तो आपको लिखना है। तो एक्स वाई के इक्वल आ गया, तो एल ये सेम लेके चले थे, एक्स वाई के इक्वल आ गया, तो ये वन वन है। ऑन टू में मतलब क्या है, यानी यहाँ का कोई एलिमेंट लो तो उसके लिए यहाँ भी कोई एलिमेंट ज़रूर एग्जिस्ट करे। अब यहाँ से आप कोई एक्स एलिमेंट ले रहे हो जी का, तो आपको एक A X A inverse element मिलेगा, क्योंकि देखो अगर आप ए एक्स ए इनवर्स पे लगाओगे ना टी ए, तो एक्स के इक्वल आएगा। देखो T A A X inverse, इस पे लगाओ क्या आएगा, ए इनवर्स, ये बीच में और पीछे ए। अब ए इनवर्स ए को इकट्ठा कर लो, एक्स एज it is, और ए इनवर्स इंटू ए ये इकट्ठा कर लो, ये इकट्ठा ये इकट्ठा, बीच में एक्स, ये आइडेंटिटी है, ये आइडेंटिटी है, क्या आ गया एक्स। यानी हर किसी एक्स बिलोंग्स टू जी के लिए इसमें क्या एग्जिस्ट करता है, ए एक्स ए इनवर्स। ये उल्टा है, ध्यान रखना, फंक्शन में ए इनवर्स एक्स ए है, तो हर किसी एक्स बिलोंग्स टू जी के लिए क्या एग्जिस्ट करेगा, ए एक्स ए इनवर्स, कि उसकी इमेज एक्स हो जाएगी, तो ऑन टू है। तीनों चीज़ें हैं तो क्या हो गया, ये ऑटोमॉर्फिज्म हो गया। यानी हर इनर ऑटोमॉर्फिज्म क्या होती है, एक ऑटोमॉर्फिज्म होती है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये। ट्वेल्थ एग्जाम्पल, एच अगर जी का सब ग्रुप है और एफ क्या है, एक ऑटोमॉर्फिज्म है जी की, किस टाइप से, कि एफ ऑफ एच इस टाइप से डिफाइंड है कि सारे स्मॉल एफ ऑफ एच आएंगे, यानी F of capital H is equal to सारे एफ ऑफ स्मॉल एच की एच एच से हैं, ऐसे ही डिफाइंड होता है हर कोई फंक्शन। ये दिखाना है कि एफ ऑफ एच सब ग्रुप है।
सब ग्रुप के लिए दो स्टेप होते हैं, नॉर्मल सब ग्रुप के लिए तीन स्टेप होते हैं। नॉर्मल सब ग्रुप के लिए तीन स्टेप कौन से होते हैं? नॉन एम्प्टी, फिर सब ग्रुप और फिर से नॉर्मल सब ग्रुप। सब ग्रुप के लिए लास्ट वाला कार्ड दो दो रह गए, non empty and then sub group. अब नॉन एम्प्टी तो कैसे दिखाओगे? अब आइडेंटिटी जो है, अगर जी की आइडेंटिटी ई है तो एच की आइडेंटिटी भी तो ई होगी, ये हमें पता है, हमने थ्योरम में किया था, चैप्टर नंबर थ्री स्टार्ट किया था ना, तब एक रिजल्ट है कि अगर ई जो है वो जी की आइडेंटिटी है तो एच की भी आइडेंटिटी होगी। अब दोनों साइड एफ लगा दो, ई अगर एच की आइडेंटिटी है तो एफ ऑफ ई किसकी आइडेंटिटी हो जाएगी? एफ ऑफ एच की, यानी ये खाली तो है नहीं, एम्प्टी तो है नहीं, हो गया। अब सब ग्रुप दिखाने के लिए क्या दिखाते हो? इसमें से दो एलिमेंट, इसको सब ग्रुप दिखाना ना इसको, तो इसमें से दो एलिमेंट ले लो। अगर आप इसमें से ए और बी ले रहे हो ना, आपको ये प्रूव करना है कि A B inverse F H में है। अब अगर ए और बी इसमें से दो एलिमेंट लिए हैं तो किस टाइप के होंगे? ए किसी एफ एच वन के इक्वल होगा और बी किसी एफ एच टू के इक्वल होगा। अब एच वन भी एच का एलिमेंट है, एच टू भी एच का एलिमेंट है और एच क्या है, एक ग्रुप है, तो H one into H two inverse तो एच में बिलोंग करेगा ही करेगा, सब ग्रुप है ना एच, और इसके दो एलिमेंट एच में है और एच एक सब ग्रुप है, तो H one into H two inverse तो एच में होगा ही होगा। ये तो प्रॉपर्टी है, थ्योरम थी ना, कंडीशन थी ये तो। सब ग्रुप तब होता है जब दो एलिमेंट्स के लिए H one H two inverse H में हो, दोनों साइड एफ लगा दो, F into H one H two inverse is belonging to F H. अब इसको आपने इस पे भी लगा दिया, इस पे भी लगा दिया, अलग अलग क्यों कर सकते हो? क्योंकि एफ एक Automorphism है, Automorphism है यानी एक होमोमॉर्फिज्म भी है, और होमोमॉर्फिज्म में आप अलग अलग कर सकते हो। अब F of H two inverse क्या किसके इक्वल होता है? एफ ऑफ एच टू का होल इनवर्स के, ये भी एक रिजल्ट है, ये एफ ऑफ एच में बिलोंग करता है। अब एफ ऑफ एच वन क्या है? ए है, एफ ऑफ एच टू क्या है? बी है, यानी ए इंटू बी का इनवर्स किसमें आ गया? एफ ऑफ एच में। ए और बी दो एलिमेंट लिए थे, ए बी इनवर्स इसमें आ गया, तो एफ ऑफ एच क्या बन गया? जी का सब ग्रुप। यही आपको प्रूव करना था। नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है, इसी को नॉर्मल सब ग्रुप प्रूव करना है। नॉर्मल सब ग्रुप के लिए देखो इसमें डिफरेंस क्या है, इस इन्होंने पता क्या किया, आपको थोड़ा सा डराने के लिए इसने क्या कर दिया, यहाँ पे एन कर दिया, ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन यही तो है, एन की जगह अगर आप एच रख देते हो तो यही क्वेश्चन है। इसमें आपने सब ग्रुप प्रूव किया है तो यहाँ तक तो आप एज इट इज़ करोगे। नॉर्मल सब ग्रुप यानी थर्ड स्टेप एक एक्स्ट्रा है इसमें, तो नॉर सब ग्रुप है देखो यहाँ से लेके और यहाँ तक, ये तो पीछे वाला एग्जाम्पल है। अब हमें ये प्रूव करना है कि ये नॉर्मल सब ग्रुप है। अब एफ ऑफ एन को नॉर्मल सब ग्रुप प्रूव करने का मतलब क्या है, आपको एक्स के एक्स इनवर्स इसमें दिखाना है, जहाँ एक्स तो ग्रुप का एलिमेंट है और के इसका ही एलिमेंट है, ठीक है। यानी अब देखो के अगर एफ ऑफ एन का एलिमेंट है तो के किसी एफ ऑफ एन के इक्वल होगा। अब आपको ये दिखाना है कि एक्स के x inverse F of N में है। अब इसकी वैल्यू क्या होगी, एक्स के एक्स इनवर्स किसके इक्वल होगा, एक्स की वैल्यू क्या रखी है आपने, एफ ऑफ वाई, के की वैल्यू हमने अभी देखी थी क्या थी, एफ ऑफ एन और एक्स एफ ऑफ वाई का इनवर्स। ये आपको समझ आना है इसने क्यों लिखा, क्योंकि एक्स देखो, एक्स आप जी से कोई एलिमेंट ले रहे हो, एक्स देखो आप एक्स अगर जी का कोई एलिमेंट लेते हो तो उस एक्स के लिए इसमें भी कोई एलिमेंट वाई एग्जिस्ट करना चाहिए ना, such that F of Y X के इक्वल हो जाए, क्योंकि एफ जी से जी पे डिपेंड है। यहाँ से एक्स लिया तो यहाँ भी कोई वाई एग्जिस्ट करेगा such that F of Y X के इक्वल होगा। तो वही इसने किया कि जैसा कि ये ऑन टू फंक्शन है तो एक्स किसी एफ वाई के इक्वल होगा, बस वही चीज़ है। तब यहाँ पे इसकी वैल्यूज रख दी। तो ये हो गया एफ ऑफ वाई, ये हो गया एफ ऑफ एन, ये हो गया एफ वाई का होल इनवर्स। अब होल इनवर्स को आप वन इनवर्स को अंदर लेके जा सकते हो। और एफ क्या है, एक ऑटोमॉर्फिज्म दी हुई है, लेकिन ऑटोमॉर्फिज्म होने से पहले क्या है, एक होमोमॉर्फिज्म है, यानी इनको इकट्ठा कर सकते हो। F of Y N Y inverse, ये किस, अब ये क्या है, इस टाइप का है। अब ये एलिमेंट किसका है, किसका है, एन का। क्यों, देखो एन एक नॉर्मल सब ग्रुप है, बीच में है एन का एलिमेंट और आगे पीछे ग्रुप का एलिमेंट, एक वाई और एक वाई इनवर्स, तो इस टाइप का एलिमेंट तो एन में होगा ही होगा ना, क्योंकि एन एक नॉर्मल सब ग्रुप है। ये एन का एलिमेंट है तो एफ ऑफ ये किसका एलिमेंट होगा, एफ ऑफ एन का एलिमेंट। ये एन का है तो दोनों साइड एफ लगा दो, ये एफ ऑफ एन का एलिमेंट हो गया। ये किसका एलिमेंट हो गया, एफ ऑफ एन का, और ये था किसके इक्वल, इसके, यानी एक्स के एक्स इनवर्स किसका एलिमेंट है, एफ ऑफ एन का। एन एफ ऑफ एन क्या हो गया, नॉर्मल सब ग्रुप। लास्ट एग्जाम्पल इस लेक्चर का, एफ आपने फंक्शन ले लिया जी से जी में, होमोमॉर्फिज्म है, ठीक है। एफ कम्यूट करता है विद एवरी इनर ऑटोमॉर्फिज्म, ठीक है। तो आपको ये शो करना है कि ये जो एच है ना, ये नॉर्मल सब ग्रुप है। अब देखो नॉर्मल सब ग्रुप के लिए वही स्टेप्स तीन, non empty sub group and then normal sub group. एक लाइन का है नॉन एम्प्टी वाला तो, कि एफ स्क्वायर ई हमेशा ही किसके इक्वल होता है, दो बार लगा दो F into F of E, लेकिन एफ ऑफ ई तो हमेशा आइडेंटिटी होता है, तो ये किसके इक्वल आ गया, एफ ऑफ ई के, यानी एक एफ ऑफ ई की जगह इसने ई रख दिया, सो एफ ऑफ ई हो गया। So F square E equal to F of E, इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है आइडेंटिटी, यानी आइडेंटिटी किस में चला गया, एच में। यहाँ पे एक चीज़ लिखना भूल गया, ये एच इज़ नॉन एम्प्टी, ठीक है, पहली चीज़ हो गई, क्योंकि इसमें एक एलिमेंट है तो एम्प्टी तो नहीं हुआ ना ये। अब सब ग्रुप के लिए क्या दिखाना है, ए बी अगर दो एलिमेंट लेके चल रहे हो तो आपको लास्ट में ये दिखाना है कि ए बी इनवर्स भी एच में है। अब उसके लिए देख लो क्या करोगे। अब ए और बी दो एलिमेंट हैं एच के, तो इन कंडीशंस को सेटिस्फाई करेंगे, यानी F of A F square A के इक्वल होगा और F of B F square B के इक्वल होगा। अब ए बी इनवर्स एच में दिखाना है, यानी इसके, इसके लिए भी ये कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए तभी इसमें बिलोंग करेगा। अब इसके लेफ्ट हैंड साइड ले लो, F square A B inverse, कैसे, एफ स्क्वायर है ना, दो बार है, इसको अलग अलग कर लो, अब F of A B inverse को आप क्या लिख सकते हो, एफ ऑफ ए और एफ ऑफ बी इनवर्स लिख सकते हो। अलग अलग कर लिया क्योंकि एफ एक होमोमॉर्फिज्म है। अब वही चीज़ है, अलग अलग कर सकते हो तो इकट्ठा भी तो कर सकते हो ना। तो यहाँ पे एफ इस पे भी लग रहा है, एफ इस पे भी लग रहा है, तो इस पे लगाओगे तो एफ स्क्वायर हो ए हो गया, इस पे लग रहा है तो एफ स्क्वायर बी इनवर्स हो गया, ठीक है, क्योंकि ब्रैकेट है और एफ बाहर है, यानी एफ इस पे भी है और एफ इस पे भी है। यहाँ एफ स्क्वायर ए हो गया, यहाँ एफ स्क्वायर बी इनवर्स हो गया। अब एफ ऑफ स्क्वायर ए क्या है, एफ ऑफ ए है। एफ स्क्वायर बी इनवर्स क्या है, एफ बी इनवर्स है, है ना। बी इनवर्स किसका एलिमेंट, देखो बी अगर एच का एलिमेंट है तो बी इनवर्स भी एच का एलिमेंट है, और बी इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो बी इनवर्स भी इस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा। वही चीज़ है, इसका स्क्वायर इसके इक्वल हो गया। अब ये दोनों एफ जैसा कि एक होमोमॉर्फिज्म है तो इसका मतलब F is F A B inverse के इक्वल आ जाएगा, यानी इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर गया कौन, ए बी इनवर्स। तो इसका मतलब ए बी इनवर्स किसमें बिलोंग करेंगे, एच के अंदर, यानी एच कैसा है, सब ग्रुप है। अब नॉर्मल के लिए वही दिखाना है आपको, एच को नॉर्मल दिखाना है, यानी एक्स एच एक्स इनवर्स को एच में बिलोंग कराना है। बिलोंग कब करेगा, जब उस कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, यानी F square X H inverse निकालो। अब वही बात है, एक्स स्क्वायर है एफ स्क्वायर है तो इसको दो बार कर लो, यानी F of F of X H X inverse. अब लेकिन ध्यान से देखो, ये इसको आप क्या लिख सकते हो, टी एक्स इनवर्स एच, क्योंकि इसको ओपन करोगे तो कैसे करते हैं हम, बीच में तो यही एलिमेंट, पहले यहाँ जो है उसका इनवर्स और फिर बाद में यही एज इट इज़। सो ये चीज़ क्या है, ये चीज़ है F F as it is है, इसकी जगह मैंने ये रख दिया। अब अगर आप एफ लगा रहे हो इसके ऊपर, अब एफ और टी एक्स ये भी क्या है, एक Automorphism है, ये भी एक Automorphism है, और हमें दिया क्या हुआ है कि एफ, सॉरी, एफ एक होमोमॉर्फिज्म है और टी एक Automorphism है। एफ एक ऑटोमॉर्फ, एफ एक होमोमॉर्फिज्म है और टी एक Automorphism है, और दिया क्या हुआ है कि एफ कम्यूट करता है विद एवरी इनर Automorphism, यानी कम्यूट का मतलब क्या है, आगे पीछे कैसे भी मल्टीप्लाई कर लो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। यानी F into T X inverse किसके इक्वल हो जाएगा, T x inverse into F के, क्योंकि इसने कहा कि एफ इसके साथ कम्यूट करेगा, यानी F T X, T X F के इक्वल होगा, तो इसका मतलब ये दोनों भी इक्वल हो जाएंगे। एक्स की जगह सिर्फ एक्स इनवर्स ही लिखा है ना, उसमें तो कोई फ़र्क नहीं है। अब X F H X inverse क्या किया इसने, इसको ओपन कर लिया। कैसे ओपन करते हैं, बीच में तो यही एलिमेंट, आगे इसका इनवर्स और पीछे यही एज इट इज़। अब एफ क्या है, एक होमोमॉर्फिज्म है, तो इसको अलग अलग कर लो, F of X, F square H और एफ ऑफ एक्स इनवर्स। अब एफ स्क्वायर एच तो एफ ऑफ एच के इक्वल है, क्योंकि क्यों, क्योंकि F square H is equal to F of H, क्योंकि एच किसका एलिमेंट है, एच का एलिमेंट है, एच का एलिमेंट है। अब ये चीज़ें हैं, अब होमोमॉर्फिज्म है तो आप अलग अलग भी तो कर सकते हो, तो जोड़ भी तो सकते हो। So F of X H X inverse, यानी इस कंड-, ये चीज़ इसके इक्वल आ गई, यानी इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर गया कौन, एक्स एच एक्स इनवर्स। तो इसका मतलब ये किस में चला गया, एच में। नॉर्मल सब ग्रुप के लिए आपको यही दिखाना होता है, इसका मतलब एच क्या हो गया, नॉर्मल सब ग्रुप हो गया जी का।
ठीक है, सो ये थे हमारे 14 Examples. कुछ भी डिफिकल्ट नहीं है, अगर आपने, आप सीक्वेंस में सारी वीडियोस को देख रहे हो, फिर भी कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो। नेक्स्ट Lecture में हम जो बाकी बचे हुए इसके 13 Examples हैं वो करेंगे और फिर उससे नेक्स्ट में हम करेंगे exercise 3.2। So keep learning and thanks for watching.